कि आसाम के युवाओं के खिलाब, किसानों के खिलाब अन्याए हो रहा है आप युवा जो है, स्कूल जाते हो, कॉलेज जाते हो, युनिवर्सिरी जाते हो प्राइवेट कॉलेज में जाते हो, जेब से आप पैसा देते हो, लाकों रुपए लग जाते हैं और फिर जब आप पास हो जाते हो फिर आपको पता लगता है कि आसाम में हमें रोजगार नहीं मिल सकता सही बात है किसानों को सही दाम नहीं मिलता छोटे दुकानदार जो है स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाने वाले लोग जो है उनको नोटबंदी और जी एस्टी से मार दिया नोटबंदी से यहां किसी को फाइदा हुआ जी एस्टी से यहां किसी को फाइदा हुआ आप जानते हो जी एस्टी से किसको फाइदा होता है हिंदुस्तान के सबसे बड़े दो-ती नुद्योग पतियों का फायदा होता है ये ये तो पूरी की पूरी सरकार असाम की सरकार एक परिवार के लिए चलाई जा रही है और देश की सरकार अधानी जी के लिए चलाई जा रही है और आप देखते रहा जा रहे हो आपको नारोजगार मिलता है मेंकाई बढ़ती जाती है किसानों को सही दाम नहीं मिलता इसलिए हमने यह यात्रह यहां शुरू की